मेरा मानना है कि कोई भी निशकर्ष निकालने के लिए अंतिम परणाम की पृतिक्षा कनी चाहिए परंतो हम ये कह सकते हैं कि अभी जो रुजान आ रहे हैं वो एक सकारात्मक दिशा में दिखाई पढ़ना है और हमें पूर्ण विश्वास है कि ये सकारात्मक रुजान एक और एतियासिक जनादेश में भारती जनता पार्टी के पक्ष में परणित होंगे मुझे लगता है इस प्रकार के दावे प्रतिदावों कोई मत्तब नहीं है कुछ समय की बात है एकाद घंटे या कहें कि कुछ मिनट की बात है सो डेड़ सो मिनट और उसके बाद दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा जम्मू काश्मीर में कैसे देख रहे हैं जम्मू काश्मीर में हम ये कह सकते हैं कि लोकतंत्र का पर्व बड़े उत्साह और व्यवस्था के साथ मनाये गया है जम्म जैसे सेक्टर में 80% तक मद्दान होना और हम ये कह सकते हैं कि देखिएगा जनता निर्णायक और एतिहासिक जनादेश देगी और भारती जनता पार्टी अब तक का अपने सबसे शांदार पुद देखिए मेरा मानना है कि कोई भी निश्कर्ष निकालने के लिए अंतिम परणाम की प्रतिक्षा कनी चाहिए परंतो हम ये कह सकते हैं कि अभी जो रुजान आ रहे हैं वो एक सकारात्मक दिशा में दिखाई पढ़ना है और हमें पूर्ण विश्वास है कि ये सकारात्मक रुजान एक निरनायक और एथियासिक जनादेश में भारती जनता पार्टी के पक्ष में परणित होंगे मुझे लगता है इस प्रकार के दावे प्रतिदावों कोई मत्तब नहीं है कुछ समय की बात है एकाद घंटें या कहें कि कुछ मिनट की बात है सो देड़ सो मिनट और उसके बाद दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा जम्मू कश्मीर में कैसे देख रहे हैं ज speakers जम्मू कश्मीर में हम यह कह सकते हैं कि लोक तंतर का पर्व बड़े उतसाह और विवस्था के साथ मनाये गया चम जैसे सेक्टर में अस्सी पृतिजात तक मददान होना और हम ये कह सकते हैं कि देखिएगा जनता निर्णायक और एतिहासिक जनादेश देगी और भारती जनता पार्टी अब तक का आपने सबसे शांदार प्रदक्ट